आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट होने वाला है, क्योंकि मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ कुछ साझा किया जाए कि जब आपका ssc का एग्ज़ाम ऑफलाइन होता था तो किस तरीके का आपका पेपर आता था और किस तरीके से आपका एग्ज़ाम होता था। तो मैंने सोचा कि आपको कुछ पुराने में पेपर दिखाता हूँ जिसके थ्रू आप समझ सकें कि जब ऑफलाइन आपका एग्ज़ाम होता था तो पेपर आपका कैसे आता था। एक ये पेपर है मेरे पास और एक दूसरा पेपर ये है। तो जब ऑफलाइन होता था तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ कि जो आपके क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन आते थे वो आते थे आपके 250 क्वेश्चन आते थे आपके जीएस के, 50 क्वेश्चन रीजनिंग के, 50 क्वेश्चन आपके मैथ्स के आते थे और 50 क्वेश्चन आपके इंग्लिश के आते थे। कुछ काफ़ी लंबा चौड़ा आपका पेपर होता था। सबसे पहले जो स्टार्टिंग होती थी उसमें पहला जो सेक्शन होता था वो रीजनिंग का होता था, देख सकते हैं आप रीजनिंग का। तो सबसे पहला सेक्शन जो दिया होता था वो होता था रीजनिंग का। आप लोग देख पा रहे होंगे काफ़ी मतलब पेपर जो था वो काफ़ी बड़ा होता था, लंबा चौड़ा पेपर होता था, क्योंकि आप देख सकते हैं किस तरीके से पेपर बनाए जाते हैं। अभी आपके यूपी ट्रिपल एस सी वगैरह के ऑफलाइन पेपर होते हैं तो देख सकते होंगे आप उन्हें, अगर देते होंगे तो आपको पता होगा कि काफ़ी मतलब 200 क्वेश्चन जो हैं काफ़ी मायने रखते हैं। दो, दो घंटे का आपका पेपर होता था, लेकिन वो 200 क्वेश्चन क्या होता है ना, एग्ज़ाम का प्रेशर होता है, तो प्रेशर भी बहुत बड़ी चीज़ होती है और उस टाइम पे इतनी कट ऑफ भी नहीं जाती थी आपकी। तो सबसे पहले होता था आपका रीजनिंग का, उसके बाद आपका स्टार्ट होता था जनरल नॉलेज यानी कि जीएस का सेक्शन। उसके बाद जीएस आप लोग देख सकते हैं। जीएस के बाद जो अगला पोर्शन होता था वो होता था मैथ्स, ये मैथ्स आप देख पा रहे होंगे सेक्शन। उसके बाद आपका देन आपका होता था इंग्लिश सेक्शन। तो टोटल आपके जो क्वेश्चन होते थे वो 200 होते थे। एक दूसरा पेपर है, देख सकते होंगे आप लोग, वही यहाँ पे भी चारों सब्जेक्ट हैं और चारों में आपके 50-50 क्वेश्चन पूछे जाते थे, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस। इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। तो मैंने सोचा कि आपको दिखाया जाए पुरानी यादें जो हैं ये ssc की हैं, जो नए बच्चे जिन्होंने 2015 के बाद तैयारी करना स्टार्ट किया उनके लिए एक देखने वाली बात है कि 15 तक आपका ऑफलाइन पेपर हुआ करता था, उसके बाद आपका ऑनलाइन स्टार्ट हुआ। तो जो बच्चे 2015 के बाद ssc की प्रिपरेशन करना स्टार्ट किए हैं उनके लिए ये मतलब अच्छा एक एक्सपीरियंस हो सकता है कि इस तरीके से उनका पहले ऑफलाइन एग्ज़ाम होता था। और आप लोगों से एक क्वेश्चन मैं आप पे छोड़ता हूँ कि आप बताइए कि ऑफलाइन आपकी नज़रों में ऑफलाइन पेपर ज़्यादा बेटर था या ऑनलाइन आपका ज़्यादा बेटर है। और दूसरा क्वेश्चन, क्या ऑनलाइन पेपर निकालना ज़्यादा टफ है या ऑफलाइन निकालना ज़्यादा टफ है? तो प्लीज़ ये दोनों क्वेश्चन का आंसर ज़रूर कमेंट करिएगा, आपके आंसर्स का इंतज़ार रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। मैंने सोचा कि एक थोड़ा सा अलग आप लोगों के साथ एक्सपीरियंस शेयर करने का प्रयास करता हूँ। इसके बाद मैं दिखाऊंगा किस तरीके से पहले मेंस के आपके पेपर आते थे। अगली वीडियो में मेंस के पेपर आपको दिखाऊंगा कि मेंस में किस तरीके का इंग्लिश का पेपर आता था और किस तरीके का मैथ्स का पेपर आता था। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे अपने तक सीमित ना रखें, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के बीच में शेयर करिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।